हेलो दोस्तों, so transformation from retail banking to corporate series में आज एक नई वीडियो लेके आया हूँ, बिगिनर्स टू वीडियो, जिसमें आज हम road map for two thousand twenty three में देखेंगे कि A M L K Y C का रिलेटेड कंटेंट हम कैसे पढ़े और कहाँ पढ़े। ऑनलाइन ऑनलाइन जाए कि टेलीग्राम किसी you know group को ज्वाइन कर लें या व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर लें, offline या ऑनलाइन कोर्सेज हेल्पफुल होंगे कि नहीं, कोई बुक्स या ब्लॉग रेफर करके हम अपना A M L का नॉलेज इंक्रीज कर सकते हैं कि नहीं, तो इसके ऊपर आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो ये बिगिनर सीरीज टू है, बिगिनर सीरीज वन आपने देखी होगी शायद, ये उसका ही पार्ट टू है। तो मैंने उस वीडियो में बताया था कि आप कंटेंट कहाँ से पढ़े, तो उसके रिलेटेड ये वीडियो है। तो अगर हम सबसे पहले देखेंगे, ऑनलाइन या टेलीग्राम चैनल बहुत अवेलेबल होते हैं जिसमें आपको A M L related news, jobs के बारे में बताया जाता है। तो क्या वो इतनी हेल्पफुल है? तो जी हाँ, वो हेल्पफुल है। बहुत सारे टेलीग्राम में अगर आप A M L type करोगे ना तो आपको A M L K Y C group दिखेंगे, आप वो ज्वाइन कर लो। उस पर बहुत सारे रिलेवेंट इन्फॉर्मेशन आती रहती है, जैसे कहाँ कौन सी जॉब निकल रही है, कहाँ पे क्या कोर्सेज चल रहे हैं, कितने अभी रिसेंटली कौन सा प्रोसेस तुरंत हायर कर रहा है within two levels of interview, कौन सा प्रोसेस अभी बैंकर्स को भी हायर कर रहा है। तो इन्फॉर्मेशन उसमें रेलेवेंट रहती है। ऑथेंटिसिटी के बारे में कोई कुछ नहीं बोल सकता कि कितनी इन्फॉर्मेशन जेन्युइन है, पर जी हाँ इन्फॉर्मेशन रहती है। तो उसके साथ साथ A M L job alerts की भी ग्रुप रहती है टेलीग्राम में, जो आप ज्वाइन कर सकते हो। और उसमें ना जिस मैसेज में ईमेल I D दिया हो ना वो ज़्यादा ऑथेंटिकेट होता है, तो उसमें आप अप्लाई कीजिए और अवॉइड कीजिएगा ऐसे फोरम्स में अपना मोबाइल नंबर शेयर करने का। इससे क्या होता है, लोग आपको कॉल करके ना they might harass you और या आपकी इन्फॉर्मेशन लीक हो सकती है। तो better you communicate via in email I D. बाद में अगर आप इन सब पोर्टल्स में जाते हो ना तो आपको दो तीन टाइप की जॉब मिलती है। एक सी टू एच जॉब मिलती है। सी टू एच का मतलब होता है contract टू हायर या परमानेंट रोल की जॉब मिलती है। मैं आपको एक चीज बताना चाहूंगा, contract टू हायर जो रोल होती है ना वो बुरी नहीं होती। मैंने भी कॉन्ट्रेक्चुअल में काम किया हुआ है। contract टू हायर में क्या होता है ना, जितने भी बिग फोर कंपनीज है ना, ये डायरेक्ट हायर नहीं करती, ये कॉन्ट्रेक्चुअली हायर करती है। क्योंकि एक बहुत बड़ी कंपनी है बिग फोर जिसका नाम डी से शुरू होता है एक्चुअली, और उसका नाम भी रिसेंटली अभी न्यूज में भी आया था, मैं पूरा नाम नहीं ले सकता पब्लिक फोरम में। तो वो ना सी टू एच में हायर करती है तीन महीना, चार महीना, आठ महीने के contract रोल में, और फिर वो उन्हीं लोगों को एज पर परफॉर्मेंस हायर कर लेती है। तो जितने भी लोग वो सी टू एच में हायर करती है ना, समझ लो दस लोगों को हायर किया ना उसने, उसने छह से आठ लोगों को ना वो परमानेंट पेरोल पे ले आती है। ये उनका कॉमन कल्चर है। एक और ऐसी बिग फोर कंपनी है जिसका नाम पी से शुरू होता है, तीन अक्षर का नाम है उसका, वो भी यही करती है। तो सी टू एच बुरा नहीं है। इससे क्या होता है ना, आपका एक्सपीरियंस भी बहुत अच्छा मिलता है, नॉलेज भी मिलता है, वर्क कल्चर भी ठीक ही रहता है। तो अगर हमें A M L K Y C domain में घुसना है ना, तो C to H is not a bad option. अभी परमानेंट रोल पे जाते हैं, एक और चीज कंसर्न रहती है लोग की सी टू एच में कि अगर बाद में नौकरी से निकाल दिया, भाई आपको नॉलेज आ गया है, अभी आप कहीं भी कुछ भी क्रैक कर सकते हो। Initial knowledge gathering is important. ये उन लोग के लिए नहीं है जो बचपन, जो पाँच छह साल से A M L में काम कर रहे हैं, उनके लिए नहीं है। वो लोग हैं जो लोग एंटर करना चाहते हैं। परमानेंट रोल भी is very good option, but वो थोड़ा मिलना मुश्किल होता है क्योंकि पेरोल पे मिल जाती है जॉब थोड़ा ट्राई करने से, पर as per C to H इसका लेवल थोड़ा ज्यादा रहता है। तो जैसे मैंने आपको बताया बिग फोर कंपनी, जो दो कंपनी का मैं नाम बताया आपको, डी से एक शुरू होती है और एक पी से शुरू होती है, दोनों ही सी टू एच में बहुत रैपिड हायरिंग करते हैं। आप अगर नौकरी की वेबसाइट में जाओगे ना, आपको मिलेगा कि इनकी हायरिंग हो रही है। तो नेक्स्ट अगर हम आते हैं कि ऑनलाइन या offline कोर्सेज करें तो क्या करें, तो सबसे पहली बात तो ए कैम्स का एक कोर्स आता है anti-money laundering का, जिसे गोल्ड स्टैंडर्ड भी बोला जाता है anti-money laundering में। इसके बारे में मैं आज आपको वीडियो के एंड में दिखाऊंगा। We skills से आप A M L K Y C के ऑफिसर का भी एग्जाम दे सकते हैं। We skills में A M L K Y C के अलावा भी Basel three norm, European norms, U K culture के ऊपर भी सर्टिफिकेशन है, आप वो भी कर सकते हो। ये सबसे चीप रहता है। आई ए बी एफ जो गवर्नमेंट एग्जाम है आप वो भी दे सकते हो, और इंडियन फॉरेंसिक्स जो कैमी है वो आप दे सकते हो। तो सबसे पहले मैं ए कैम्स के ऊपर आता हूँ। ए कैम्स दो लाख की एग्जाम है और जो बिगिनर लेवल पे है ना, वो ए कैम्स देने के बारे में भूल ही जाओ। आप दे भी दो, आप पासिंग क्राइटेरिया मुश्किल है, मतलब सौ में से ना मैं आपको फैक्ट बताता हूँ, चालीस या पचास लोग ही क्लियर करते हैं ए कैम्स। मेरा एक दोस्त है, उसने तीन अटेम्प्ट में ए कैम्स क्लियर किया, क्योंकि दो मार्क एक मार्क से एग्जाम लोग फेल कर जाते हैं। और उसकी वापस देने की फीस, री एग्जामिनेशन फीस भी पच्चीस से तीस हजार है। ऐसा नहीं है कि आपने सौ दो सौ या पाँच सौ दे दिया री एग्जामिनेशन फीस होगी, नहीं, पच्चीस से तीस हजार की री एग्जामिनेशन फीस होती है इसकी। तो इसलिए आप ए कैम्स जो बिगनर लेवल पे है या जस्ट एंटरेड है मत दीजिए। दूसरा we skills के जो एग्जाम है ना, वो दो से पाँच हजार के बीच आता है, तो ये आप इजीली एफर्ट कर सकते हो और इसमें आप बार बार एग्जाम दे सकते हो। री एग्जामिनेशन फीस दो सौ से तीन सौ के बीच रहती है। आई ए बी एफ का जो एग्जाम है ना, उसकी पाँच हजार टोटल फीस शायद आती है, पच्चीस सौ उसकी वो है मेंबरशिप, और कुछ तीन हजार या पाँच हजार के बीच आती है। मैंने दिया हुआ है आई ए बी एफ का एग्जाम, मैं क्लियर नहीं कर पाया था एक्चुअली। बाद में मैंने ये एक हाइप बनी हुई थी कि आई ए बी एफ का एग्जाम आप करोगे ना, एग्जाम क्लियर करोगे तो आपको नौकरी मिल जाएगी, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। हाँ, this exam is very good for knowledge, but ऐसा नहीं है कि आई ए बी एफ का एग्जाम क्लियर किया you will get A M L K job, ऐसा कुछ नहीं है। बाद में इंडियन फॉरेंसिक्स, इंडियन फॉरेंसिक्स एक कैमी निकाला हुआ है। एक्चुअली जब इन्होंने कैमी निकाला था ना, मेरा एक दोस्त है, मेरा जूनियर है, उसके पहले बैच में था, तो इंडियन फॉरेंसिक्स ने कैम्स का ना इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का एक छोटा वर्जन बनाया कैमी, और वो डाल दिया। ये पैंतीस हजार की आती है आज की रेट पे, तो आप कर सकते हो, पर इसकी भी कोई गारंटी नहीं है कि आपने एग्जाम किया हुआ है आपको जॉब मिलेगा। It is good for knowledge, but ऐसा कुछ गारंटी नहीं है कि ये तीन की जो एग्जाम है ना नीचे we skill, I A B F, Indian forensics, ये करने के बाद आपको A M L में जॉब मिलेगी। लेकिन अगर आपने ए कैम्स कर लिया और क्लियर कर दिया एग्जाम, तो भाई A M L में आपको कोई नहीं रोक सकता for a good salary. A CAMS करने के बाद ना लोगों को दस लाख के नीचे सैलरी ऑफर होती नहीं है, लोग देते नहीं है इनको, इनके दस लाख मिनिमम स्टैंडर्ड है इनका।
बाद में अगर हम आते हैं A M L K Y C books या ब्लॉग्स कौन सा रिफर कर सकते हैं, तो सबसे पहले अगर ब्लॉग्स के बारे में मेरे को नहीं पता, एक्चुअली सच में मेरे को नहीं पता, आपको पता है तो कमेंट में लिख के डाल दो, मैं भी देख लूंगा। बुक्स के बारे में अगर आप मेरे को पूछोगे ना, सबसे पहले certification study guide for A C A M S, इसके बारे में मैं आज आपको बताऊंगा। ये आप गूगल कर लोगे तो भी आपको मिल जाएगी, मैं आपको दिखाऊंगा कैसे करना है। दूसरा F A T F top recommendations की एक पी डी एफ आती है online, इसके ना कौन से कंट्री में क्या सैंक्शन लगा है और क्यों सैंक्शन लगा है इसके बारे में अच्छे से लिखा रहता है। तो इससे आपको अपना जी के नहीं बढ़ाना कि कौन सी कंट्री में क्या सैंक्शन है, सैंक्शन लगता क्यों है, सैंक्शन के टाइप्स क्या होते हैं, क्या क्या एक्टिविटीज से सैंक्शन लगता है, फिर वो सैंक्शन हटा कैसे, इसके बारे में ना बहुत डिटेल में लिखा हुआ है, बहुत करेक्टली लिखा हुआ है। ये जेन्युइन है because ये एक्चुअल में आप एफ ए टी एफ की वेबसाइट से ही डाउनलोड करोगे, फ्री ऑफ कॉस्ट है। इसका ना वीडियो बना के, किताबें बना के लोग बेचते हैं अमेज़न पे छह सौ सात सौ रुपए की, क्योंकि आप अमेज़न पे जाओगे ना आपको एक किताब मिलेगी एग्जाम्स क्लियर करने की, कॉपी पेस्ट किया हुआ है इसके, ठीक है। और ये अपडेट पूरा अप टू डेट है, मतलब प्रेजेंट डे तक अपडेटेड है, क्योंकि उसकी वेबसाइट पे हम लोग जाएंगे। बाद में bank secrecy act, bank secrecy act U S की एक बहुत इंपॉर्टेंट एक्ट है, जिससे काउंटर टेररिज्म और money laundering के ऊपर ना ये लोग काम करते हैं, तो इसका भी पी डी एफ online available है, आप वो पढ़ोगे। फिर यू एस पेट्रियोटिक एक्ट, ये इससे ना आफ्टर नाइन इलेवन ये एक एक्ट बनी थी, तो इसके बाद यू एस ना पड़ गया सबके पीछे कि हमें टेरर फाइनेंसिंग को रोकना है, तो उसके जो भी क्लॉज है ना वो इसी ऐप से लिए गए हैं और इसका भी पी डी एफ है और ये अपडेट होता रहता है, तो हम वो भी पी डी एफ आज देखेंगे। तो ये जो वीडियो थी ना, ये beginner series part two video थी, जिसमें बेसिक कंसेप्ट के बारे में हमने थोड़ा सा जाना, इंटरव्यू क्वेश्चंस के बारे में मैं बाद में डिस्कस करूंगा। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा प्लीज सब्सक्राइब एंड कमेंट। अभी हम आते हैं इंटरनेट पे, ठीक है। तो सबसे पहली बात पेट्रियोटिक आप गूगल, अगर आपको मेरा स्क्रीन दिखाई दे रहा है तो आप सबसे पहले अगर यू एस पेट्रियोटिक एक्ट गूगल करोगे ना, ये आ गई इसकी, ठीक है। चलो इसको ओपन करके देख ही लेते हैं। तो ये पी डी एफ डाउनलोड हो जाएगा, मैं इसका पी डी एफ का लिंक भी आपको दे दूंगा, आप वहां से पढ़ सकते हो। फिनसेन जो होती है ना, जैसे इंडिया की R B I financial crime investigation ऐसा कुछ है इसका नाम, मेरे को अभी एग्जैक्टली याद नहीं आ रहा है। फाइनेंशियल क्राइम एनफोर्समेंट नेटवर्क, ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो इंटरव्यूज में पूछा जाता है आपको, फिनसेन क्या है, ठीक है। तो ये फिनसेन के अंडर आती है बैंक पेट्रियोटिक एक्ट, इसका पी डी एफ मैं अटैच कर दूंगा। दूसरा है बैंक सिक्रेसी एक्ट, इसकी पी डी एफ आपको वो मिल जाएगी, गूगल करोगे ना आपको ऐसे ही मिल जाएगी। आपको इसके लिए किसी को पैसे नहीं देने, कुछ नहीं करना है। और ये आप देखो, मानता हूँ बड़ी है, लेकिन इसमें जितनी इंफॉर्मेशन है ना, इसी पे ही पूरा का पूरा यू एस का कॉम्प्लायंस काम करता है। इसी के रिलेटेड जॉब में इंटरव्यू क्वेश्चन पूछा जाता है, because India में भी अगर आपको कोई एन आई एक्ट के बारे में पूछेगा किसी बैंकर को, तो वो जानता है क्या है, पूरा डिटेल जाने की जरूरत नहीं, पर मोटा मोटी पता है कि नेगोशिएबल नॉन नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट होते हैं, सब उसके अंडर आते हैं। वैसे ही इसमें है, आप इसमें अगर थोड़ा सा भी थोड़ा सा ही पढ़ोगे ना, वन टाइम भी रीडिंग करोगे ना, आपको बहुत कुछ पता चलेगा यू एस में एक्चुअल में लॉज क्या है, ठीक है। उसके बाद हम आते हैं ए कैम्स के किताब के ऊपर। तो अगर आप गूगल करोगे ना, ए कैम्स की वेबसाइट आपको मिल जाएगी। ये मैं आपको बता रहा था, जो किताब पड़ी हुई है अमेजोन में छह सौ रुपये की, ये कॉपी पेस्ट है, ठीक है। तो एक्चुअल ए कैम्स की वेबसाइट अगर आप जाओगे, ये है वो सर्टिफिकेशन जो मैं बता रहा था, certified anti money laundering specialist, ठीक है। आप अप्लाई online भी कर सकते हो या डाउनलोड हैंडबुक भी कर सकते हो। इसका भी मैं आपको लिंक दे दूंगा, पी डी एफ डाउनलोडेबल, जिसमें आप इजीली जो लेटेस्ट वर्जन है उसका वो आप डाउनलोड कर सकते हो। अभी हम आते हैं फटका टॉप फोर्टी रिकमेंडेशंस पे। तो जैसे मैंने आपको बताया एफ ए टी एफ के बारे में, A M L C F T policies, money laundering and confiscation, terror financing, ये बहुत रिलेवेंट इंफॉर्मेशन है, क्योंकि आगे जाकर आपको जो केस स्टडी मिलेगी ना, उसमें रेड फ्लैग्स निकालने पड़ते हैं कि कौन से वजह से इसमें सैंक्शन लग सकता है, क्या क्या रेड फ्लैग्स है। तो इससे ना आपको बहुत अच्छा इंप्रूवमेंट होगा उसमें। तो ये है टॉप फोर्टी रिकमेंडेशंस, इसका एक पी डी एफ भी है जो मैं आपको दे दूंगा। तो ये है टोटल चीजें जो आपको चाहिए एक A M L job crack करने के लिए। मानता हूं कंटेंट ज्यादा है, पर यही है, इसके अलावा और कुछ है नहीं, ठीक है। तो thank you for watching this video. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा प्लीज सब्सक्राइब एंड कमेंट। और एक और चीज मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं, आप कौन से कौन से बैंक को या आप कौन से डोमेन को बिलोंग करते हैं, मतलब आर एम है, आप ऑथराइजर हैं, आप ऑफिसर हैं, और आपका नाम आप कमेंट बॉक्स में प्लीज डालिए। और आपको कोई भी रिलेवेंट क्वेश्चन है तो अगर आप फ्रेशर है, एक्सपीरियंस्ड है, आप कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं। आपके कमेंट से ही मेरे को पता चलता है कि अभी प्रेजेंट रिक्वायरमेंट क्या है, उसी हिसाब से मैं रिलेवेंट वीडियो बना पाऊंगा। Thank you for watching this video. Thank you.